Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे Exercise 12.3 से क्वेश्चन नंबर 7, 8 और 9। तो चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखो, cost of 4 dozen bananas is rupees 180। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 4 डजन बनाना की कॉस्ट दिया हुआ है 180 रुपीज़। अच्छा, 4 डजन मीन्स देखो 1 डजन मतलब 12, ये हमें पता है। तो 4 डजन मतलब मल्टीप्लाई कर दो 12 इंटू 4, तो हो जाएगा 48। तो 4 डजन मीन्स 48, 48 बनाना की कॉस्ट है इतना रुपीस, ठीक है। अच्छा, how many bananas can be purchased for rupees 90। तो 90 रुपीज से कितना बनानास परचेज कर सकते हो, कितना बनानास खरीद सकते हो, वो यहाँ पे निकालना है। तो क्या निकालना है, how many bananas can be purchased, तो कितना बनानास खरीद सकते हो, तो वो हम राइट साइड में रखेंगे। अच्छा, यहाँ पे क्या गिवन है, 48 बनाना की कॉस्ट गिवन है 180 रुपीज, है ना। तो मतलब 180 रुपीज से बनानास परचेस कर सकते हो 48, तो 1 रुपीज से कितना बनानास परचेस कर सकते हो और 90 रुपीज से कितना बनानास परचेस कर सकते हो, ऐसे हम निकालेंगे, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे लिखेंगे देखो, in rupees 180 bananas can be purchased 48। तो इतना रुपीज से कितना बनानास परचेस कर सकते हो, 48 बनानास। तो इसको हम राइट साइड में रखेंगे। Therefore in rupees 1 bananas can be purchased. तो देखो 1 रुपीज से कितना बनानास परचेस कर सकते हो, खरीद सकते हो, तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा 48 डिवाइडेड बाय 180। अच्छा, अभी देयरफॉर 90 रुपीज से, in 90 rupees, rupees 90 bananas can be purchased. तो यही हमें निकालना है, 90 रुपीज से कितना बनानास खरीद सकते हो, तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा 48 into 90 divided by 180, ये हो जाएगा, ठीक है। अभी इसको हमें सॉल्व करना है। अच्छा, तो देखो ऊपर नीचे एक जीरो एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे ऊपर 9 है, नीचे 18 है, तो 9 से देखो डिवाइड जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, है ना। अच्छा, अभी देखो नीचे 2 है, ऊपर 48 है, तो 2 से ये डिवाइड जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, बस नीचे 1 आ गया है और ऊपर 24 इंटू 1 है, तो हो जाएगा 24, बस। तो रुपीज़ 90 से कितना बनानास परचेस कर सकते हो, 24 बनानास परचेस कर सकते हो, इतना बनानास खरीद सकते हो, बस। तो ऐसे निकालना है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 7। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। The weight of 72 books is 9 KG. अच्छा, 72 बुक्स की वेट दिया हुआ है 9 KG. What is the weight of 40 such books? तो ऐसे 40 बुक्स की वेट कितना होगा वो यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो क्या निकालना है, वेट निकालना है, तो वो हम राइट साइड में रखेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, देखो वेट ऑफ जो गिवन है वो ही लिखेंगे, weight of 72 books is equal to 9 KG. तो वेट को हम राइट साइड में रखेंगे। अच्छा, अभी हम 1 के लिए निकालेंगे। देयरफॉर वेट ऑफ 1 बुक, तो 1 बुक की वेट कितना होगा, तो डिवाइड हो जाएगा 9 डिवाइडेड बाई 72 इतना केजी। अच्छा, देयरफॉर वेट ऑफ क्या निकालना है, 40 बुक्स। तो वेट ऑफ 40 बुक्स, 40 बुक्स की वेट क्या होगा, ज़्यादा होगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा 9 इंटू 40 डिवाइडेड बाई 72 इतना केजी। बस अभी इसको सॉल्व करना है। अच्छा, तो देखो ऊपर है 9, नीचे है 72, तो 9 से ये तो डिवाइड जाएगा, तो हम डिवाइड कर लेते हैं। नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू। अच्छा, अभी देखो नीचे 8 है, ऊपर 40 है, तो देखो ये 8 से डिवाइड होगा, एट वन ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, बस। तो देखो नीचे 1 आ गया है, तो ऊपर 1 इंटू फाइव तो 5 होगा, 5 के जी यूनिट जो रहेगा वो लिख लेना है, 5 के जी। अच्छा, तो 40 बुक्स की वेट कितना है, 5 के जी, बस। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 9 देखो, a truck requires 108 litres of diesel for covering a distance of 594 kilometre. तो यहाँ पे क्या बोला गया है, 594 किलोमीटर इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए एक ट्रक को 108 लीटर्स डीजल की ज़रूरत है। How much diesel will be required by the truck to cover a distance of 1650 kilometre? तो इतना किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए ट्रक को कितना डीजल की ज़रूरत होगा, तो यही यहाँ पे निकालना है। अच्छा, तो कितना डीजल की ज़रूरत होगा ये निकालना है, तो ये हम राइट साइड में रखेंगे। तो यहाँ पे देखो 594 किलोमीटर इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए डीजल की ज़रूरत है 108 लीटर्स। तो एक किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए कितना डीजल की ज़रूरत है और इतना किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए कितना डीजल की ज़रूरत है, तो ये हम ऐसे निकालेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे लिखते हैं, देखो यहाँ पे लिखेंगे diesel required for 594 kilometre is equal to 108 litres.
तो 594 किलोमीटर इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए डीजल ज़रूरत है 108 लीटर्स। अच्छा, तो हम अभी निकालेंगे diesel required for 1 kilometre. 1 kilometre के लिए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा 108 डिवाइडेड बाय 594 लीटर्स। अच्छा, अभी हम निकालेंगे देयरफॉर डीजल रिक्वायर्ड फॉर इतना किलोमीटर, 1650 किलोमीटर। तो इतना किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए कितना डीजल ज़रूरत होगा वो हम निकालेंगे। तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे 108 into 1650 divided by 594 इतना लीटर्स। अच्छा, अभी हमें ऊपर नीचे सेम नंबर से डिवाइड करना है। अच्छा, तो देखो यहाँ पे वंस प्लस डिजिट में 8 है, यहाँ पे वंस प्लस डिजिट में 4 है, तो ये 2 से डिवाइड जाएगा, ये भी 2 से डिवाइड जाएगा। देखो वंस प्लस डिजिट में 0 है तो ये दो भी 2 से डिवाइड कर सकते हो। तो हम ये दो 2 से डिवाइड करते हैं। अच्छा, ऊपर का नंबर करते हैं टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट। अच्छा, अभी नीचे का नंबर करेंगे टू टू ज़ा फोर, फाइव माइनस फोर। अच्छा, यहाँ पे कर लेते हैं 594 है ना, टू टू ज़ा फोर, फाइव माइनस फोर वन, नाइन आ जाएगा, टू नाइन ज़ा एटीन, नाइन माइनस एट वन, फोर आ जाएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो हो जाएगा 297, ये हो जाएगा। अच्छा, अभी देखो ये 2 से डिवाइड जाएगा पर ये 2 से डिवाइड नहीं जाएगा, यहाँ पे वंस प्लस डिजिट में 7 है। अच्छा, अभी 3 से देखते हैं, 5 प्लस 4 ये 9 होता है, तो 9 इज डिविजिबल बाई 3, 3 से ये डिवाइड जाएगा। ये 3 से डिवाइड जाएगा कि नहीं देखो, 9 प्लस 2 11, 11 प्लस 7 हो जाएगा, अ, 18, तो 18 इज डिविजिबल बाई 3, तो 3 से ये डिवाइड जाएगा। अच्छा, तो यहाँ पे कर लेते हैं थ्री एटीन ज़ा फिफ्टी फोर और 3, अच्छा यहाँ पे कर लेते हैं 3 से 297। अच्छा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन माइनस सेवन हो जाएगा टू, सेवन आ जाएगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो 99। अच्छा देखो ये फिर से 3 से डिवाइड जाएगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री थर्टी थ्री ज़ा नाइन्टी नाइन, है ना। अच्छा, फिर से 3 से जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री इलेवन ज़ा थर्टी थ्री। अच्छा, और देखो और नहीं जाएगा। अच्छा, अभी 1650 ये है तो इसके साथ देखना है हमें, तो 11 से ये डिवाइड होगा। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे सिक्सटीन फाइव ज़ीरो है। अच्छा इलेवन वन ज़ा इलेवन माइनस करने से six minus one five five आ जाएगा इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव तो यहाँ पे ज़ीरो होगा eleven zero zero one fifty होगा। देखो इलेवन वन ज़ा इलेवन इलेवन वन फिफ्टी ज़ा ये। बस। अच्छा यहाँ पे देखो टू है, ठीक है? ये मिस मत करना। यहाँ पे टू है तो टू इंटू वन फिफ्टी होगा। अच्छा ये थोड़ा इधर चला गया है तो इधर भी कर सकते हो, ठीक है? अच्छा तो टू इंटू वन फिफ्टी तो टू इंटू वन फिफ्टी अच्छा यहाँ पे लिख लेते हैं टू इंटू वन फिफ्टी इतना लीटर्स तो ये हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी और एक ज़ीरो होगा तो थ्री हंड्रेड लीटर्स ठीक है, ऐसे होगा। तो इतना किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए कितना डीजल की ज़रूरत होगा? थ्री हंड्रेड लीटर्स बस तो ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। तो ये था इस एक्सरसाइज की थर्ड पार्ट और फोर्थ पार्ट की वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।